कोई वाड नहीं है दोसतों आज के दिन के लिए क्यूकि आज के दिन जो हिस्ट्री क्रियेट हुआ है जो रेकॉर्ड क्रियेट हुआ है साइध ही कभी कोई ये रेकॉर्ड को तोड पाए 40 लाग से दोस्तों ज़्यादा प्रॉफिट सही सुना अपने 40 लाग से ज़्यादा प्रॉफिट एक दिन में आर्थ करके रखें दोस्तों कंगरा चुले से नोमल भाई क्योंकि आप देख सकते हैं पूरे क्यों पूरे 13,000 क्वांटिटी इन्हों ने लिया था बीटी एस्टी ये ट्रेट था और 13,500 क्वांटिटी में दोस्तों 40 लाग से ज़्यादा प्रॉफिट कर देना यहीं मेरे स्टुडेंट कर सकते हैं अगर आपने वी तक मेरे फ्री बाले टेलीग्राम चैनल पे नहीं जोइन किया है तो लिंक दोस्तों डिस्किसन में है जोइ आज की दिन हमने बॉटम पकड़ा था आज की दिन हमने टॉप पकड़ लिया कैसे देखना चाहते हैं सिंपल बात हैं दोस्तों 921 पर ही बोल दिया था कि 18,609 के नीचे अगर मार्केट जाएगा निप्टी तो आपको पूड़वाई करना है मेजिक देखना चाहेंगे दे अगर मार्केट गेपब भी खुला तो यहां पे टच करके नीचे आएगा यह आपके सामने प्रूब है दोस्तों उसके बाद आप जड़ा देख लीजिए हुआ क्या जब मार्केट खुला और मार्केट खुलके जैसे ही मेरे जोन को टच किया यहां से डाउन फॉल दिया सेकंड टाइम टच किया यहां से डाउन फॉल दिया यानि कि मार्केट खुलने से पहले जो मैं जोन देता हूँ इतना अच्छा काम देता है और आज के दिन दोस्तों बड़ा से बड़ा प्रॉफिट आया चालीस लाग तीन हजार चार हजार दस हजार बहुत अच्छा दि इतना बड़ा गेप खुलने के बाद तो कल की दिन क्या एगेन मार्केट इतना बड़ा गेप खुलेगा और आप मुप देगा सब कुछ हम डिसकस करेंगे वीडियो को लाइक कर दीजे और 87,000 सुस्क्राइबर के लिए दिल से थेंक्यू फाइनली आपने कर ही दिया तो च जीदे चालू करते हैं कल की दिन होगा क्या अगर मैं आपको बेंक निप्टी के बाद बताऊं बहुत सिंपल भी है कल की दिन अगर बेंक निप्टी फलेट है फिर गेप खुला और 44,500 के ऊपर अगर बेंक निप्टी सस्टन करने लग गया तो उसके सामने खुला आसमान हैं आराम से आप call buy कीजिए बेठ जाईए और enjoy कीजिए क्योंकि दोस्तों देखिए मैं आपको option चेन पर दिखाऊंगा इसका रीजन 44,500 क्यों दे रहा हूं तो देखिए इसका अगर मैं आपको वोलू उपर ही 44,500 का level है और 44,500 इनको round level माना जाता है जो कि एक support और resistance के जैसा काम करता है तो 44,500 के उपर अगर कल के दिन निकलना चालू करेगा तो हम call खरी देंगे बहुत simple view दोस्तों पहला view आपको clear हो गया दूसरा view मैं आपको call के तरफ ही अगर कल के दिन मार्केट फ्लेट अपर थोड़ा सा भी gap down खुला नीची आया तो आप put by मत कीजिए मार्केट अगर फ्लेट अपर gap down खुलके नीची आ रहा है तो put by मत कीजिए अगर कल के दिन 44,079 से 44,151 यह जो मैं आपको zone बता इसको note कर लीजिए ने तो free वाले group पे जुट जाएए मैं देहीं दूँगा तो 44,079 से 44,151 यह जो zone है इसी zone के आसपास अगर कल के दिन मार्केट फ्लेट आप फिर gap down खुलके नीची आया और यहां से अगर एक 15 मिनिट का इस तरह का bullish engulfing candle बना देता है और यही 15 मिनिट केंडल का अगर समवली दोस्तों high break कर देता है तो यहां से भी आप call खरी सकते हैं इसके पीछे मैं आपको region बता देता हूं बहुत solid region है पहले तो दोस्तों देखिए 44,151 पूरे दुनिया को पता है कि यार यह एक बेंगनिप्टी का आज का lifetime high था इसी resistance के उपर market खुल चुका है gap up तो अब क्या होगा यह resistance बन चुका है support तो जब आएगा तो भाई definitely यहां से उपर ही जाएगा market का trend तो upside rate तो trend के अगने श्ट्रेडा में नहीं लेना है अगर कल के दिन market समवल लीजिए gap down खुल के अगर 44,079 के नीचे यानिके support वगरा break down करके इसी नीचे इश्टा रगा इस तरह का अगर price section down की तरफ देखने को मिले तो ही आपको put खरीदना है उससे पहले आपको put नहीं खरीदना है clear हो गया दोस्तों अब चले जाते है option chain 44,323 के आसपास कहिना के closing दे रहा है अब आच उके bank nifty के option chain पे यह हमारा दोस्तों call writer यह हमारा put writer और 44,300 के आसपास कहिना के closing दे रहा है दोस्तों हमारा जो bank nifty है तो 44,300 अगर आप देखेंगे उपर की तरफ मैं आपको देखी अभी मैं आपको बता रहा था कि मैं आपको region बता दूँगा कि 44,500 का level मैंने क्यों दिया आपके सामने प्रूव हैं दोस्तों 44,500 पे 28,00,000 से ज़्यादा कहिना के call writer बेट है 28,00,000 से ज़्यादा call writer बेट है उसके ओपर अगर आप देखेंगे खाली-खाली सा है अगर मैं बात करूँ दोस्तों put writer का तो put writer बढ़िया है उनका क्या हाल चाल है उसका तो मस्त है इतना बड़ा gap up खुला अगर आप देखेंगे 44,300 पे दोस्तों 20,000,000 से ज़्यादा put writer है उसके नीचे भी 12,000,000 उसके नीचे 5,000,000 यानि कि ठीक टाक put writer है कोई tension नहीं है कोई डर नहीं है फिर कोई बहुत ज़्यादा भी नहीं है रहने कि दोस्तों कल का पहला हमारा view solid view रहेगा 44,500 के उपर definitely हम buy करेंगे अब जल्दी देख लेते दोस्तों nipty उसके बाद जाएंगे finnipty देखें nipty मुझे कुछ बोलने के जरत हैं बिल्कुल नहीं आपको clearly पता हैं दोस्तों ये जो level है न ये में सुभे draw करके बेठा था आपने free बाले group पे तो दे दिया था अब यहीं level ही कल के दिन काम आए down यहाँ पर अगर आप देखेंगे दोस्तों second time candle ने कहीं के closing देने के लिए खोसिस किया and down यहाँ पर देखेंगे third time कहीं के इसी resistance zone के आसपास आया and down तो simple बात हैं दोस्तों अगर ये complete resistance zone को कल के दिन breakout देके 18,634 के उपर जाएगा तो simply हम call by करेंगे दूसरी बात दोस्तों अगर मैं बोलू put option का तो कल के दिन flat खुला low break किया 18,580 then definitely आप कहीं नहीं put option खरीज लीजिए यहाँ से आपको इतना बड़ा जो आज के दिन market में gap create हुआ है ये gap आपको कल के दिन feel होता हुआ दिखेगा तो कल के दिन अगर flat खुला और आज का low या हमें put buy करना है क्योंकि ये completely आप बोल सकते हैं कि nifty है completely एक range में है simply range उपर की तरफ breakout देगा buy नीचे की तरफ breakdown देगा sell 18,600 पे ही कहीं नहीं कि market closing दिया है अब आज चुके दोस्तों nifty की option chain पे ये हमारे call writer ये हमारे put writer and 18,600 पे ही आके market close दिया है आज की दिन call writer का बहुत bend ब हो चुक है माइनस 17 लाग माइनस 6 लाग उपर की तरफ अगर हम देखें तो 18,600 पे ही दोस्तों 43 लाग ये नहीं सुधरेंगे 43 लाग से ज्यादा कहीं है कि call writer बेठें 18,650 पे अगर आप देखेंगे 23 लाग उसके ओपर 26 लाग यानि कि कल के दिन अगर 18,600 के उपर ही market अग आपको bullish momentum देखने को definitely मिलेगा क्योंकि 43 लाग से ज्यादा call letter trip होने बाले हैं नीचे की तरफ अगर मैं बात करों दोस्तों बहुत अच्छा put writer है 18,600 पे 58 लाग उसके नीचे 23 लाग उसके नीचे 39 लाग मस्ट put writing है दोस्तों कोई भी डर का माहूल नहीं है strong दिख रहें put writer confident बस कल की दिन अगर day high break कर दिया आज का ते definitely हमें उपर की तरफ ही moment देखने को मिलेगा अब जल्दी देख लेते finnipty finnipty तो बहुत आजाने और आज के दिन सच में boring भी था finnipty तो देखिए दो ही level में select करके रखा हूँ अगर finnipty कल की दिन flat है फिर gap up खुला 19,631 के उपर जाने लग गया तो call by क्यूंकि दोस्तों ये finally ये lifetime का high है 19,631 जो है न वो lifetime का high है तो कल के दिन अगर finnipty अपना day का high भी break करता है आज का और उपर से lifetime high जो है जो resistance है 19,631 इसको breakout करता है तो हमें call खरीदना है डूसरी बात अगर मैं आपको बोलू दोस्तों put put कप खरीदना है तो put आपको 19,463 के नीचा में put option खरीदना है region बड़ा simple है 19,463 अगर आप देखेंगे ये resistance था यहां पे भी देखेंगे draw करना भूल गया था ये resistance था देखें से 19,463 से fall हुआ and fall हुआ अगर आप देखेंगे इसी level के आसपास fall इसी level को एक टच किया fall और अब completely support बन चुका है यहां से एक तो मार के नीचा के टच करके उपर जाएगा और इसी support के नीचे अगर breakdown करेगा then only आपको downside move देखने को मिलेगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like कर दीजिए जाए दोस्तों free बाले group पे अभी कभी join हो जाएए अपने mommy papa को बहुत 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 सारा प्यार दीजिए तो चले दोस्तों मिलते हैं कल के दिन thank you so much वीडियो को पुरा देखने के लिए take care bye and see you